पटना के सदाकत आश्रम में आज मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद के लिए तमाम कार्यकर्ताओं से वोट मांगे। उन्होंने कहा, राहुल गांधी और गांधी परिवार से कोई भी राष्ट्रीय अध्यक्ष का उम्मीदवार नहीं बनना चाहता, इसलिए मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष के उम्मीदवार के रूप में चुनाव में खड़ा हूं। हम सरकार में आने के बाद युवाओं को चुनाव लड़ने का मौका देंगे। 50 साल और उससे कम के युवाओं को 50 परसेंट चुनाव में सीटों में आरक्षण देंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में बहुत समस्याएं हैं, अलग अलग राज्यों में अलग अलग समस्याएं हैं। मैं सभी समस्याओं को दूर करने को लेकर काम करूंगा। अमित शाह के बिहार आगमन पर उपेंद्र कुशवाहा ने शाह पर निशाना साधा। अमित शाह के सारण के sitab diara आने पर सवाल उठाते हुए उन्होंने कहा कि यहां कोई भी आए, कहीं भी जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस मकसद से वो आ रहे हैं उस मकसद में उनको कोई कामयाबी नहीं मिलने वाली है। नाक भी रगड़ने कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बिहार की जनता नीतीश कुमार के साथ है, पूरी तरह से गोलबंद है और हाल के दिनों में गोलबंदी और बढ़ गई है। इस गोलबंदी को देखते हुए लोग परेशान हैं और इस परेशानी के कारण यहां पर आ रहे हैं, आते रहें। वहीं सुशील मोदी के द्वारा ये कहने के अनुसार नालंदा जाएंगे और नीतीश कुमार से दो दो हाथ करेंगे। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि जैसा फरियाना हो फरिया लें, इंतजार करें, चुनाव आ रहा है, चुनाव में सब कुछ पता चल जाएगा। देश के गृह मंत्री अमित शाह के बिहार दौरे पर बिहार सरकार के मंत्री आलोक मेहता ने कहा कि बिहार में राजनीति करने आ रहे हैं तो सबके लिए जगह है, कोई भी राजनीति कर सकता है, लेकिन सच्चे मन से जयप्रकाश नारायण जी को श्रद्धांजलि देने आ रहे हैं। उनके कार्य है प्रजातंत्र विरोधी को, उनसे उनको बाज आना चाहिए। जेपी की सबसे बड़ी उपलब्धि देश में लोकतंत्र को प्रजातंत्र से बचाने की थी। आंदोलन के माध्यम से अगर आज जनता जेपी को याद कर रही है, प्रतिमा को लगाकर उनके विचारों का अपहरण नहीं किया जा सकता। ये उनको सोचना चाहिए कि बिहार की जनता और देश की जनता सब देख रही है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। राजधानी पटना के पौश इलाके में जिस्म फरोशी का धंधा चल रहा था। गुप्त सूचना के आधार पर शास्त्री नगर थाने की पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एसके पुरी थाना अंतर्गत स्टाइल बॉल वेलनेस स्पा में छापेमारी की। छापेमारी में एक महिला सरगना समेत दो सेक्स वर्कर सहित तीन पुरुषों को गिरफ्तार किया गया। वहीं सलून से पुलिस ने ढाई लाख रुपए और छह मोबाइल, दो स्कैनर, दो स्वाइप मशीन, आपत्तिजनक सामान पुलिस ने बरामद किया। आपको बताते चलें कि यह धंधा बॉडी टू बॉडी मसाज की बात किया करता था। सभी गिरफ्तार वर्कर्स पटना की लोकल के ही रहने वाले हैं। पुलिस ने सभी को गिरफ्तार करके पूछताछ शुरू कर दी है।
उत्पाद विभाग के द्वारा लगातार शराबियों और अवैध तरीके से शराब बेचने वालों के ऊपर कार्रवाई की जा रही है। इस दौरान एक बार फिर से 24 घंटे में अवैध शराब कारोबारियों और शराब पीने वालों के खिलाफ विशेष अभियान चलाया गया, जिसमें जिले के अलग अलग थाना क्षेत्रों से कुल पचानवे लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें पीने के मामले में 60 लोग, बेचने में शामिल 35 लोग, जबकि इसमें उन्यासी पुरुष शामिल हैं और 16 महिलाओं की भी भागीदारी है। वहीं सभी को कोर्ट में पेश किया गया, जहां कुछ लोगों को जुर्माना लगाकर छोड़ दिया गया, जबकि बाकी लोगों को जेल भेजने की तैयारी है। आपको बता दें कि लगातार उत्पाद विभाग के द्वारा शराब पीने और शराब बेचने के मामले में कार्रवाई की जा रही है।